तो लिमिट्स में आज हमारी एडिंग हो जाएगी एवैलिवेशन आफ ट्रिगनोमेट्रिक लिमिक्स कुछ फॉर्मूले हैं जिनको हम डिराइब करेंगे और ये हमारे फॉर्मूले कुस्टिन्स में हमारे मदद करेंगे हैं तो हैडिंग हमारी क्या हो जाएगी आज हम ट्रिगनोमेट्रिक लिमिक्स के बार में बढ़ने माला हैं तो कि ट्रिगनोमेट्रिक बेस्ट कुस्टिन्स किस टाइब से लिमिक्स में आने माला हैं कुछ फॉर्मू पॉर्मूला हो जाएगा हमारा इसाइन थीटा आपान थीटा को देख की हम 1 बोलने लगता है नहीं! साइन थीटा आपान थीटा तर 오늘 होगा है तो फूपर ही पिए प्रयृत 2016 कने ख़ोगा, तो जरूभी क सब्सक्राइबाज ओन आग वुपर थीटा अपॉन साइन थीटा बन होगा लेकिन थीटा टेंडिंग टू जीरो होना भी ज़िए अगर किसे नहीं के भी है कि साइन थीटा अपॉन थीटा और लेमिट जो है वो अलफा टेंडिंग टू जीरो है तो अलफा टेंडिंग टू जीरो और थीटा अपॉन थीटा अग लेकिन अभी हमें यह फार्बूला याद रखना ये दो में अप्लिकेबल मतलब एक तिनो वेटरी में जो रेशियो है वो साइन के साथ और दूशना जो है वो टैन के साथ लेमित थीटा टेंडिंग टू जीरो टैन थीटा अपॉन थीटा हो तो भी वन और या फिर थीटा अ पॉन थीटा हो तो ये भी वन है ये दो फॉर्मूला हमारे लिए है तो हमारी कॉर्सिस क्या हो भी कि जो भी है हमारे से पास अंगल होगा तीटामे भी है उसको कासी थिग करेंगों मरेया क्यां भी हो फॉन ईगार मिलाने की भी अलगे कोर्सिस करेंगे शाइन के साथ दू-ख हाँपन में अपॉन में भी होसिस करेंगे और विजमित ध्यों झेलिटाम दोशना करेंगें वे पॉन और आप चाहें कि one हो जाएगा तो तो cos theta तो सीधे ही theta tending to zero पर one हो जाता है cos theta में theta tending to zero हो तो cos theta सिर्फ one हो जाएगा, upon में theta की जरूरत नहीं है तो देखें इसका proof मैं अभी बता रहा हूं, यहां पर देख लेके हैं, हमें तो direct in की questions में use करने हैं इसके formula का, sin theta upon theta, theta की जगे जब आप 0 रखें नहीं आपर तो ऊपर क्या बन जाएगा, 0, sin 00, तो form जो हमारी है, वो क्या मिलने वाली है, 0 upon 0 की form जैसी 0 upon 0 की form मिलें, हम कौन सा rule यूज कर लेते हैं, L hospital rule, L hospital rule apply कर दी हमें, और भी इसके method है, ऐसा नहीं कि यही method है, इसको कोई proof करने का, दो team method और मिलेंगे, अभी हम आगे और भी सीखेंगे, अभी हम ये L hospital rule से कर लेंगे, फिर अभी मिलेगा हमको expansion method, इसमें sign theta का एक formula हो देखे होगा, वो भी करेंगे, लेकिन अभी हम इसको सीधे easy rule से कर रहे है, जिसका नाम है L hospital rule, तो limit theta tending to 0, जैसी हमने इसको देखा कि 0 upon 0 है, numerator को differentiate किया, तो sin theta का cost theta, और theta का differentiation 1 हो गया, क्योंकि हम किसके respect में differentiate कर रहे है, with respect to theta, अब यहाँ पे theta की जगे पे 0 put कर देते हैं, आपान में 0 के tension, खतब, taking limit, cos और 0, cos 0 की value क्या होगे, 1, ऐसी चारो formula हम, derive कर सकते हैं, चाहे वो 10 का हो, या sin का हो, theta upon sin theta हो, या theta upon sin theta, yes, sin theta upon theta हो, कोई भी हो, क्योंकि हम करते हैं, इन पे base question, जो हमने देखे, यह formula, इन पे base questions क्या मिलने वाला, यह हमारा आगे है, limit theta tending to 0, sin theta upon theta, यह होगा है, अब यह question इसके कैसे मिलागे, question number first, देखते है, limit x tending to 0, sin 3x upon sin x, limit x tending to 0, question हमारा है, limit x tending to 0, sin 3x upon x, तो हम क्या कोशिस करेंगे यहाँपर, कि अगर यहाँ पर 3x है, अपान में भी 3x होना चाहिए, तो यह तो subjective approach होगी, कि मतलब हम स्कूल लेवल में कैसे करेंगे, objective में तो अभी मैं सीधे-सीधे आपको बता दूँगा, answer इसका देखती है, आप बता देगे, तो यहाँ पर हमने क्या किया, limit x tending to 0, sin के साथ जो भी angle है, उससे multiply और उससे divide करना है, इस x के साथ हम कोई छड़ चांड नहीं करें, क्योंकि कई बार ऐसा होगा कि बहुत सारे टां होंगे, तो फिर उसमें confusion होगा, इसके साथ कुछ करने के, तो हमें जो भी angle दिखाए देगा, उसी से multiply और divide करें, तो यह वाला जो part है, क्या यह वन हो जाएगा, क्योंकि अगर x tending to 0 है, तो यह भी तो यहां मैं लेक्के भी इखा देता हूं, लेकिन ज़रूरत नहीं है, कि 3 x tending to be 0 हो जाएगा, sin 3 x upon 3 है, अगर x tending to 0 है, तो 3 x tending to be 0 हो है, तो 3 का multiply कर दिया है, यह सब करके दिखाने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी, यह 1 हो गया, और यह x x कट हो गया, तो 3 तो आंसर क्या आ गया, 3? कोई प्रॉबलम इसमें? अब्जेक्टिव अप्रोच में हमें क्या करना है, अब्जेक्टिव में हमें क्या करना है, कि जहाँ भी अमें sinθ da दिखाई देगा, उसको हम सीधे थीटा लिख देंगे, लग बग भी. और जहाँ 10θ दिखाई देगा, वहाँ भी अम उसको क्या लिख देंगे, थीटा, तो अब अगर यहाँ पर, कुस्टिजन हमारा था, लिमिट x tending to 0, था मैं झाथ दोडुः तरू ने लगता है एपने लिग दिया इसको प्रिंक सभाण रभी है रागी दिखते हैं एस हुक्षिंद गारा इस ट्रेप This жन आन जाता है इसका भी objective method क्या हो जाएगा sin ax ax बन जाएगा sin bx bx बन जाएगा x और x cut हो जाएगा जाएगा a upon b सीधे answer हो जाएगा अगर इसको subjective method से करना है इसकूल लेवल में करना है तो हमारे पास sin ax है तो उन्सें x से multiply एक से divide कर दिया फिर sin bx था, तो हमने bx से multiply और bx से divide तो गी, यह sin theta अपन theta 1 हो गया, यह sin theta अपन theta 1 हो जाएगा, बचेगा हमारे पास ax अपन bx, तो यह limit x tending to 0 ax अपन bx, x और x भी cut हो जाएगा, तो answer हो गया, c भे a upon b, प्रॉब्लम कोई, अब उसके बाद आगे लिख लेता है, इसको एक formula के परिक्याब लिख लेते हैं, formula क्या हो जाएगा, कि अगर fx और gx है, यह आपर limit x tending to 0 दिया हुआ है, और हमने कह दिया कि भाई, यह इस है, तो इसको लिए कोई formula जरूरत ही नहीं है, जो सीधे सीधे हमको पता है, लेकिन अगर हमने यहां पर लिखी है, एक हमने पस notes बन गया ही है, कि अगर हमने s, जो है वो कही सारे time हो सते हैं, यह तो हो सकता है, यहां तो हो सकता है, sin x हो, यहां तो हो सकता है, 10 x हो, अभी हमने sin inverse x नहीं पड़ा है, इंवर्स function जो हो हमारा 12 में मिलेगा, लेकिन फुरास अभी यहें पर लिख देते हैं, कि sin inverse x नहीं हो, यहां 10 inverse x हो, यहां 10 inverse x हो, जैसे sin theta upon theta 1 होता है, वैसे sin inverse x upon x भी 1 होता है, अभी हमने inverse पड़ा नहीं है, लेकिन यहां पर लिख लेते हैं, तो अगर fx और gx हमारे पास, fx और gx जो है वो, fx और gx यह belong करणा है इसको, तो formula क्या बन जाएगा, limit x tending to 0, f of mx और g of nx, तो यहां पर सीदे-सीदे m by n answer आ जाएगा, बाकि सब गया, सब कटकुट हो जाएगा, सिर्फ m और n आ जाएगा, जैसे यहां पर ax था तो a बचा, और bx था तो b बचा, तो a upon b answer होगा, कोई प्रॉब्लम है, इसको आप जरूर अपने पास ब्यांसर होगा, यह इंवर्स वाले जो हम, तो हम तो में पढ़ने वाले, inverse trigonometric function, अभी सिर्फ यह द्यार रखना है, कि sin का inverse, sin inverse x, और 10 का 10 inverse x, और जैसे sin theta upon theta 1 होता है, बसे 10 inverse x upon x b 1 होता है, sin inverse x upon x b 1 होता है, limit x tending to 0, जैसे हमारा question है, limit x tending to 0, sin ax है, upon 10 bx है, क्या answer आजाएगा इसके, सीधे सीधे, अभी तो हमने पढ़ा कि sin theta theta हो जाता है, objective approach से अगर आप देखें, ऊपर ax नीचे upon में bx, तो answer क्या आजाएगा, a upon b, problem कोई देखती ही answer बता देंगे, उसमें कोई problem ही नहीं आजाएगे, एक और question देखते हैं, limit x tending to 0, sin 5x plus sin 2x, sin 5x plus sin 2x upon 10 5x minus 10 2x, अब इसमें हम 10 theta upon theta बनाएगे, यह सब जबर जोस्ती करने की ज़रूरत भी नहीं है, सीधे हम क्या करेंगे, sin theta को theta let करेंगे, तो यह हो जाएगा 5x limit x tending, यह objective में करना है, subjective में ऐसा काम बिलकुल नहीं करेंगे, और यह 5x minus 2x, तो यह बन गया 7x upon 5 minus 2 3x, तो answer हो गया 7 by 3, अगर आपकी लिए subjective का होता है, तो फिर हम इसमें क्या करते है, कुश्चिन हमारा थोड़ा सा एक लाइन और दिखानी परती है, कि 5x से multiply करते है, sin 5x upon 5x, फिर sin 2x है तो 2x से multiply और 2x से divide हो जाता है, ऐसी upon में भी हो जाता है, 10 5x है, तो 5x से multiply और 5x से divide, और minus 10 2x है तो 2x से multiply और 2x से divide, यह सारे 1 होने बाले थे, और फिर वही लाइन में आ जाएंगे, कि 5x plus 2x upon 5x minus 2x, तो क्यों हमें करना रहा है, पता है कि यह value जो है, वह वह होने वाले है, तो फिर हम क्यों करेंगे, objective में तो खासकर कुछ ऐसा काम नहीं करेंगे, सीधे answer बताएंगे, जैसे एक question यह मैं दे रहा हूं, इसको देखे आप, limit x tending to 0, sin cube 2x, 10 square 3x, whole divided by x, और into sin की power 4, 4x, यह हमारा question, बताएंगे आप इसका answer क्या रहा है, बैलेंस करें, साइन theta upon theta बनाएं या जो भी मैंने उपर बताया हूं, इसकी कोसिस करें, बनाने क्या हैं जराना बताएंगे, क्या हूंस, आक्या क्या हम है, फो रहा हैं जराना बता भी मैंने मैंने एक सांप एक सामझी खिया एक रpsy على बताएंगे, खताआ दुराल, इसकी कर याम्न जराना क्या है, उन एक क्या बतागैं, जर बसक मैंने झाख़ारों पारां जरां आप उने जरिर्गाल, स्टूल तो कि यहां पर कैसे करें जैसे मैंने बुला ना कि साइन थीटा को आप थीटा लिख सकते हैं अब्जेक्टिव में जैसे तो इसका पूरा प्रॉपर वैठड ही होगा कि हम साइन थीटा पॉन थीटा बनाया सबी है तो अगर हम al perde ऑप्जेक्टिव अप्रोज से करना है तो साइन थीटा अपॉन थीटा जर तो फोस् से उससे भी कर सकते हैं लेकिन सीधे अब साइन 2 x को साइन क्यूब 2 x को जैसे साइन tiempoorgt दीटा होता है तो उसका साइन थीटा का होल क्यूब लिखता है तो ऐसी यहां पर 2x का whole cube हो जाएगा यह 3x का whole square हो जाएगा upon में x हो जाएगा और 4x की power 4 हो जाएगी तो 2 का cube हो गया 3 का square हो गया और यहां पर x हो गया और और देखो यहां पर x cube था साथ में यहां x cube था और यहां x square था और यहां 4 की power 4 और x की power 4 तो एक्स की पावर 4 और 1 5, 3 और 2 5, तो कुस्चन में क्या आगया, 2 Q 3 square 4 की पावर 4, तो दे को यहीं सहम को पता चल रहा दो, तो 2 का क्यूग हुआ, 3 में square था, तो 3 का square हुआ, और 4 की पावर 4 थी, तो 4 भी पावर 4 हो रहे था, समझारी बद, हम सीधे जिदे एक line में answer दे सकते हैं, इस type की questions का चाहे, जिदना भी बड़ा question है, और अगर हमें पूरे proper method से करना है, तो भी कर सकते हैं, 2 X के whole cube से multiply, divide इसको करेंगे, 3 X के whole square से multiply, divide इसको करेंगे, और 4 X की power 4 से multiply और divide इसको कर देंगे, इसको करेंगे, तो बात करेंगे, तो यहां जाएक answer अमारा, ठीक है, एक और लिख लेता है, यह भी बहुत बार मिलेगा, उमको यह formula के परिकेस को भी लिख लेता है, important point करके, कि अगर limit X tending to 0 है, तो 1 minus cos AX upon X square, इसकी value A square by 2 हो, यह हमारा एक और result है, आप चाहें तो इसको याद रखेंगे, नहीं तो यह लाइन में तो यह solve होने वाला, तो फिर इसको इतना परिशान होने की जब रखनी है, अगर नहीं भी राद रखते हैं, तो भी को प्रॉबल है, हाई यह है कि याद रखते तो एक line में नहीं लिखनी पड़ेगी, सीधे हम answer question देखके answer बता देगी, और 1-cos ax है, तो 2 है तो ठीक है, 3 आजाए, 4 आजाए, 9 आजाए, तो फिर पूरा solve करना पड़ता है, अभी तो पहले इसको proof कर लेते हैं, यह हमारा formula type का बन जाएगा, इसको learn करना आपको, करते हैं, solve कैसे करेंगे, limit x tending to 0, 1-cos ax upon x square, और x की जगे 0 रखा, तो cos 0 0, cos 0 1, 1-1 0, और x square की value 0, तो 0 upon 0 का form बन जाए, differentiate कर दिया, using a loss vital rule, क्या बन जाएगा, limit x tending to 0, 1 का differentiation 0, cos का हो जाएगा, sin ax, और ax का differentiation क्या हो जाएगा, a हो जाएगा, cos का minus sin x होता है, तो इसलिए minus से plus हो जाएगा, और x square का differentiation 2x हो जाएगा, ठीक यह chain rule में लगा दिया, cos ax का sin ax, और ax का जो है, वो a हो जाएगा, और cos का minus होता है, तो minus पहले से था, तो plus हो जाएगा, तो यह बन गया, a sin, limit extending to 0, a sin ax divided by 2x, अब यहाँ पे ax हमें दिख रहा है, तो हमने ax से multiply और ax से divide कर दिया, sin theta upon theta क्या बन गया है, 1, इस x से यह x cut हो गया, तो देको a square बच गया और upon में 2, a square by 2 answer आज़ा सिधे सिधे, तो अगर हमारा question होता, limit x tending to 0, 1 minus cos 2x upon x square, तो हम इसको इससे सिधे a की value देख लेते की a की value 2 है, तो 2 square by 2 सिधे answer आज़ाएगा, तो 2 answer होगे, इसको हम L hospital rule से भी कर सकते हैं, इसको हम direct trigonometry से भी कर सकते हैं, trigonometry method से क्या होगा limit, लेकिन हमें वो cos 2x होगा तभी कर पाएगा, जैसे माल लिया यहाँ पर 1 minus cos 2x है, तो 1 minus cos 2x का formula पता है, क्या होता है, 2 sin square x, 2 sin square x upon x square, sin theta upon theta यह तो 1 होगे, तो 2 बच गया, तो 2 answer होगे, अब यही question अगर बन गया, limit x standing to 0, 1 minus cos 1, 0, 10 upon x square तब क्या करोगे, तो फिर यह तो L hospital rule का use करो, यह जो भी A है, यहाँ पर A दिख रहा है, formula हमारे पास है कि जो भी A होता, उसका square करो, और by 2 कर दो, तो 50 answer होगे, A square by 2, कोई problem है, एक और question देखते हैं, एक और question देखते हैं, next question है, हमारा limit x standing to 0, 1 minus cos x upon x sin 3x, करें आप इसको solve करें, करें आप में आपको लास करें, करें आपको लास करें, करें आपको अक्रावण, झाल झाल तो देको यहाँ पर हम क्या है हमारे पास तो formula भी है 1-cos x upon x square का है लेकित a square by 2 तो यहाँ पर x square नहीं है तो हम क्या इसको ऐसे भी कर सकते है limit x tending to 0 1-cos x upon x square कर लेते हैं और 1 x से multiply कर दिया है तो यहाँ तो x की power 1 तो हमने x square किया तो x से multiply और यह sin 3x है तो इसकी value तो हमें पता चल दी कि यह क्या हो जाएगा a square by 2 तो a square की value 1 है यहाँ cost 1x है तो 1 square by 2 हो गया और यह sin 3x है तो इसमें भी 3x से multiply और 3x से divide तो sin theta upon theta यह भी बन हो गया और हम ऐसे solve कर सकते है और आज से सीवे सीवे बदा सकते है एक कुश्चन और है जही का वह भी देख लेते हैं limit x tending to 0 question है मारा 10x minus sin x upon x cube अब यहाँ x cube है और 0 upon 0 का form तो देको बने जाए तो यह L hospital rule से भी कर सकते है और direct method से भी कर सकते है तो आपको यह सोचना है कि किस तरी किसे करें और जल्दी आजाए तो कई बार L hospital rule से बड़ा भी हो जाता है कुश्चन करना है कई बार करते जाओगे तर्म्स बढ़ते जाएंगे और बढ़ते जाएंगे तो इनका differentiation और tough होता है तो अभी तो खेर यह इतना बड़ा नहीं होने वाल है आपको इसको solve दर सकते हो आपसा तो पहले में इसको direct method से काता हूं दिकते हूं limit x tending to 0, 10x को लिकिया हमने sin x upon cos x minus sin x और whole divided by x cube LCM ले लिया है अपकर limit x tending to 0, sin x minus sin x into cos x whole divided by x cube into cos x उपर से sin x common आगया limit x tending to 0, sin x common लिया 1 minus cos x होगया upon में x cube आगया और cos x होगया अभी हमने थोड़ी दिर पहल एक formula बड़ा 1 minus cos x upon x square तो हम इसको अलग अलग कर लेकर limit x tending to 0, 1 minus cos x upon x square अलग कर लो limit x tending to 0, sin x उपर बचेगा यहां x cube में से 1 x ले लिया तो 1 x बच गया और x साथ में upon में limit x tending to 0, 1 upon cos x बच गया यह सब अलग लग होगी यह सब में formula यह होगी तो कि तो a square by 2 करोगे तो a की value 1 है तो 1 by 2, sin x upon x 1 होता है और cos 0 की value भी 1 हो जाएगी तो answer देखवा गया 1 by 2 तो इस से ज़्यादा easy होगी है तो आप इसको एक बार जरूर एल-hospital rule से भी करके देखें 0 upon 0 का form तो बनी रहा है तो दो बार differentiate करें तीन बार करें तो यह x cube है upon में 0-0 का tension नहीं होना चाहिए upon में 0 आ रहा है इसका मतलब हमें differentiate करें रही के बात की है तो जब भी कभी upon में 0 का case आएगा हम उसको differentiate करेंगे और तब तर differentiate करेंगे जब तक कि upon में 0 का case आता रहेगा अब उसके बाद आगे लिखते हैं जी हो गया होगर हमारा trigonometry का जो है अगर trigonometry की मैटर से आता है वारा position तो हम उसको कासे solve करेंगे अब लिखते हैं कुछ exponential formula तो एगर exponential या log erthim का fixion आता है तो केसे solve करेंगे तो दू formulas ने और आड हो जाएंगे लिखले evaluation of exponential and log erthim limit evaluation of exponential and log erthim limit exponential and and log erthim evaluation of exponential and log erthim limits इसमें वी कुछ formula है वो लिख लेते हैं पर उनको derive करता है और फिर उनका use करेंगे अपने questions में इसमें formula जो है वो वन क्या हो जाएगा formula x tending to 0 हो जाएगा फिर एक और आता है limit x tending to 0 जाएगा यह तीन formula हमको learn करना है इन पर बेश पूश्चन दिन करेंगा पहले इनको derive करते हैं और derive करने का method एक ही अपना वह ही अपना खूश चाहे है तो आपको differentiation पता हो और추 ही a Ry Four X का क्या होतभा e Ry Twoon passer log X का differentiation 2 तो देखने přिचोश्चन कशेशं क्या होता है तो में यहाँ यहाँ पर पता भी दिता हो हम आपको उसी मार्कों पता है e Ryíb Me Kyा proudly empowering क्या होता है e to the power x का differentiation e to the power x होता है a to the power x का differentiation a to the power x log a होता है a to the power x log a base ही होता है और differentiation of log x जो log 1 plus x का 1 upon 1 plus x होता है जैसे log x का 1 by x होता है तो log 1 plus x का 1 upon 1 plus x तो यह differentiation अगर हमें पता है तो फिर यह सारे फॉर्मूले बहुत इजी वे में डिराइब हो जाते हैं कई बार क्या होता है लॉस्पिटल रूल से यह तो डिराइब हो जाते हैं कई बार कुश्चिन बढ़ा हो जाता है कि इसमें हम डिरेक्ट डिफ्रेंशियेट नहीं कर पाते हैं तो फिर उसमें यह हमारे जो फॉर्मूले यह हमारे मदद करता है क्योंकि कर दिखेंगा हम उसकी जेगा पर लॉग ए रखेंगा हो सकता है यह तीनों एक साथ मुल्टिप्लाई में हो तो डिफ्रेंशियेशन तो काफी बड़ा हो जाए लेकिन अगर हमारे पास यह फॉर्मूले है तो हम एक एक को छोटा करके उनकी वैलू लॉग यह अबवान यह अबवान ऐसे रख सकते हैं किसे कुश्चन लेखते है तो आईडिया होगा फैले में इसका प्रूप देख लेकर पैसे करेंगे यह प्रूप बता दो आपको समन में तो आगे होगा आपको किया क्या पहला जो है वो limit x tending to 0 क्या है a to the power x minus 1 upon x a to the power x minus 1 upon x और यह हमको log a base की proof करना है सबसे पहले हम चेक करते है कि क्या यह 0 upon 0 का form बन रहा है कि नहीं बन रहा है तो a to the power x minus 1 upon x तो x की जगे पे 0 रहा है तो 1 minus a की power 0, 1 minus 1 0 upon 0 तो 0 upon 0 का form मन गया है और अगर 0 upon 0 का form मन गया तो differentiate कर जेते है यानि कि यह आल hospital rule apply कर जेते है तो a to the power x का differentiation a to the power x log a base यसी 1 का differentiation 0 और x का differentiation 1 upon में 0 की tension गतम taking limit ले ले लेते है और x की जगे पे 0 रख देते है तो a to the power 0 log a base की a की power 0 1 होता है तो log a base की आगे होगी तो हमारा यह formula जो हो derive हो के आगे है limit x tending to 0 a to the power x minus 1 upon x log a होगी है कोई प्रॉब्लम इस लो second वाला देखते है यह कर लेंगे second third जितने भी है वो सब ऐसे है e की power x minus 1 upon x limit x tending to 0 e to the power x minus 1 upon x 0 upon 0 का case बन रहा है differentiate कर दिया e to the power x का differentiation e to the power x क्या apply कर दिया apply LH rule और x की देखर 0 put किया तो e की power 0 बन second और third और cold भी हो सबका यही method LH rule से सारे के सारे formula derived हो जाते है third वाले को भी ऐसे ही कर सकते है is it the same limit x tending to 0 log of 1 plus x upon x यह 0 upon 0 का form बन रहा है क्योंकि x की देखर जैसे ही आप 0 put करेंगे log 1 आए log 1 की value 0 और upon में 0 apply कर दिखते है यहापै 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 अल अस्विटल रूल तो log का हो जाएगा 1 upon 1 plus x और x का 1 हो गया और limit क्या है x tending to 0 upon में 0 की टेंशन थेता taking limit x की value होगा 0 put कर भी हो 1 plus 0 1 आजया answer ठीच है बात clear होरी इसमें हम कैसे solve करेंगे किस type chain को हम अग्जेस्ट करेंगे, कैसे स्वाल करेंगे, ये दू हमारे और होगे हैं, जबरी, sorry, exponential और log अर्थिन, अब ज़रा एक कुस्चन इसका देखता है, इस टाइप के कुस्चन जेए के previous year में आये हुए, important है ये, exponential और log अर्थिन दू नुमार्थिन, limit x tending to 0, 6 to the power x minus 1 upon x, इसकी value बतानी है, क्या होगा, क्या हो जाए इस value, formula हमारे सामने है, a की power x minus 1 upon x होता है, तो log a आ जाता है, बाकि सब गार, तो log a का मतलब क्या बन जारे है, log 6 अंसर हो जारे है, problem, clear about, बहुत easy सा part है, जहां पर formula direct लग सकता, वहां तो हम लगाएंगे, नहीं लगेगा, तो el hospital rule apply कर देंगे, अल-hospital rule से solve होगा, और जहां पर apply हो सकता है, बहाँ पर applicable, कर देंगे, limit x tending to a, log x minus log a divided by x minus a, यह हमारा कुश्य हो, log x minus log a upon x minus a, तो अब क्या करेंगे, हाँ पर कैसे solve करेंगे इसको, पहले हम देखते हैं क्या यह 0 upon 0 का case बन रहा है, तो अगर यह 0 upon 0 का case बन रहा है, तो हम क्या करेंगे आपर, डिफ्रेंशियेट कर देते हैं, log x का डिफ्रेंशियेशन क्या हो जाएगा, 1 upon x log a का डिफ्रेंशियेशन 0, x का डिफ्रेंशियेशन 1, a का डिफ्रेंशियेशन 0, और limit क्या है, x tending to a, upon 0 का टेंशिन कर तब taking limit x की जगे पर a put कर दिया, 1 by a answer हागा, ऐसी same question, sin x के term में भी बूचा गया है, तो sin alpha minus sin alpha 0 और alpha minus alpha 0, differentiate कर गी है, sin x का cos x, sin alpha को cos alpha मत बोल देना, क्योंकि हम differentiation with respect to x कर रहे है, ना की alpha, और x का 1 और alpha का फिल 0, limit x की जगे पर क्या रख नहीं alpha, तो x की value alpha जैसे बूट करेंगे, तो cos alpha answer रहे है, okay, बात clear हो रही है, तो कभी भी इस type के case अगर हमें मिलता है, trigonometric limit का या exponential का, तो हमें ऐसी ही करने है, एक question और लिख लेता है, ये भी कई बार j u के previous year में आया होगा, question है हमारा लिख लेता है, the value of limit x tending to 1 by alpha, the value of limit x tending to 1 by alpha, the value of limit x tending to 1 by alpha, sin of cx square plus bx plus a, whole divided by x alpha minus 1, where alpha, beta are the roots of the equation, alpha, beta are the roots of the equation, ax square plus bx plus c equal to 0, ये जो है वो, ax square plus bx plus c के root से alpha और beta, तो हमें limit x tending to 1 by alpha, sin of cx square plus bx plus a, divided by x alpha minus 1 की value बतानी है, c into beta minus alpha upon beta alpha, b option में है beta minus alpha by alpha, c option में है 1 by alpha, d में है c by alpha, 1 by alpha minus 1 by beta, इसको हमें स्वाल देखनी है, यहां पर एक quadratic का छुटा का concept इसको हमें होगा, यहां पर एक quadratic का छुटा का concept इसको हमें होगा, वो आपको देखना है, a x square plus bx plus c के जो roots है, वो alpha और beta है, तो cx square plus bx plus a के roots क्या होगा, बताओ किसी को idea है इस type की quadratic, अगर हमारे पास quadratic कोई है, जिसके roots alpha बीटा है, यहां पर दोलों में क्या change हुआ है, यह एक important concept भी है, आप ध्यान रखे जरूर, a और c की position interchange होई है, देखो न, यहां पर a x square plus bx plus c है, और यहां पर cx square plus bx plus a, अब bx में कोई change नहीं हुआ, बस a और c की position interchange होई है, तो यह एक important point है आप इसको लिख लेगरो, कि अगर a और c की position interchange होती है, तो roots जो होते हैं वो reciprocal में हो जाता है, जैसे अगर quadratic a x square plus bx plus c equal to zero है, इसके roots alpha और beta है, तो अगर हम a और c की position interchange कर देए, c x square plus bx plus a equal to zero कर दे, इसके roots जो होते हैं वो given roots के reciprocal हो जाते हैं, यहनि 1 by alpha plus 1 by beta है, अगर कोई equation है जिसके roots जो है वो alpha और beta है, जैसे माल लिजे हमने equation let कर लिए, x ऐसे ले लेते हैं, यह हमारे पास 1 और 1 root है 2, यह 1 root 2 है और 1 root 3 है, तो इसकी equation क्या बन जाएगे, x square equal to zero करके x square minus 5x plus 6 equal to zero है, यह quadratic हो गए, इसके roots 2 और 3 हो गए, अब ज़रह इनकी position a और c की position interchange कर दो, 6x square minus 5x plus 1 कर दो, ज़रह इसके factor करो, तो 6 के factor करो कि तो क्या मिल जाएगे, 2 और 3, तो 2x, 3x plus 1 equal to zero, तो 2x common लिया तो 3x minus 1, minus 1 common लिया तो 3x minus 1, तो देखो roots क्या मिल जाएगे, roots का मतलब x की values, तो x की value एक मिल जाएगी 1 by 2 और 1 by 3, तो यह देखो, पहले roots 2 और 3 थे, पहले हमारे पास roots क्या थे, 2 और 3, तो equation थी, ax square plus bx plus c, फिर equation हमने change कर दिया, a और c की position change कर दिया, तो roots होते वो reciprocal में बननी, तो वही यहां पर लेकिए कहानी, कि अगर roots जो है, कभी भी तुमारे पास कोई भी quadratic मिलती है, जिसमें a और c की position interchange है, तो आप समझ जाएगे कि उसके roots जो है, वो reciprocal हो जाएगे, reverse हो जाएगे one upon में हो जाएगे, कि अगर कोई quadratic alpha और beta है उसके roots, तो अगर e और c की position interchange कर दिया आपने, तो उसके roots जो हो one upon में हो जाएगे, कि अभी आपने चेक करके देख दिएगे, ठीक है तो यह एक important question है, जिसके roots alpha और beta है, एक तो यह concept हमें याद रखना है, दूसरा important point क्या होगा, कि अगर कोई quadratic ax square plus bx plus c है, और उसके roots alpha और beta है, तो हम उसको कैसे लिख सकते हैं, a into x minus alpha into x minus beta, यह तो बढ़ा होगा न, अपने की quadratic के roots अगर alpha, beta given हो, यहाँ पर e का multiply है तो e का multiply होगा, और x minus alpha, x minus beta, इन ही दोनों कोई तो compare करके, alpha plus beta minus b upon a, और alpha into beta c upon a formula बनाया जाता है, तो अगर quadratic हमारे पास, cx square plus bx plus a, ऐसे करके given है, तो equation क्या बन जाएगी, c into x minus alpha की जगे 1 by alpha, और beta की जगे 1 by beta, यानि कि कोई quadratic हमारे पास ऐसी दिख रही है, तो हम उसकी जगे पर यह रख सकते हैं, c into x minus 1 by alpha, और x minus 1 by beta, यह हम रखेंगे, quadratic जो हमारे question में, cx square plus bx plus a, उसकी जगे पर क्या रखेंगे, c into x minus 1 by alpha, और into x minus 1 by beta, अब अपने question को note कर ले पासे हैं, question था हमारा limit, x tending to 1 by alpha, sin of cx square plus bx plus a, whole divided by x alpha minus 1, तो इसको करने का एक तरीका और भी है, आप इसको ऐल ऑस्पिटल रूल से भी कर सकते हो देको, 0 upon 0 का form बन जाएगा, उससे भी करके ज़रूर देखना, उससे और जल्दी हो जाएगा, अभी तो मैं इसको proper method से आपको बता रहा हूँ, limit x tending to 1 by alpha, sin of, bracket में क्या लिखोगे, c into x minus 1 by alpha, x minus 1 by beta, upon में अगर आप यहां से alpha common ले लोगे, लेकिन sin theta upon theta 1 होता है, तो sin theta upon theta 1 बनाने के लिए, जो भी यह पूरा का पूरा theta है, इससे multiply और divide कर दो, यह मत देखो कि यहां क्या लिखा हूँ है, उससे कोई मत्तब नहीं है, क्यों कई बार हम adjustment करते हैं न तो फस जाते हैं, तो हम क्या करते हैं, सीबे, जो भी sin के साथ angle है, उसी से multiply और divide कर दो, तो हमने c into x minus 1 by alpha into x minus 1 by beta से multiply और divide कर दो, तो यह जो theta tending to 0 है, sin theta upon theta, यह sin theta और यह upon theta, यह पूरे की पूरे value क्या हो जाएगी? 1, यह तो 1 हो गया, तो अब हमारे पास x minus 1 by alpha cut हो गया, x की जगे 1 by alpha put कर देते हैं, क्योंकि अपॉन में 0 का tension कता हो गया, taking limit, और जैसी limit ले लेंगे, तो उपर क्या जाएगा? c, अपॉन यहां पर क्या जाएगा? alpha, और यहां पर x minus 1 by beta भी बचाता है, और x की जगे पर alpha put करें नहीं 1 by alpha, तो c by alpha, 1 by alpha minus 1 by beta, यह हमारा answer हो गया, c by alpha into 1 by alpha minus 1 by beta, option कौन साथ है यह, तो d option हमारा correct भी है, इसको आप देख ले इसको, जाएख जाएख भी होजें, जाएख इसको, बाएख मारा करें ए जाएष़, यहाख की जाएखगा जाएफ़, नहीएभ़ई नहीए जाएगो जाएख़जे, जाए़जीए, सबसकता है , को यहोगजीए बएभ़बवबवें जाएबशा है, कि यह कुछ्चिन कभी प्रिवियर सियर में पूछा गया है इस पूर्टेंट कुछ्चिन यह हो जाएगा लॉगर्थिन अगर लेमिट्स मिल जाती है या एक्स्पॉनेंसियल मिल जाती है तो हम कैसे स्वाल करते हैं फिर एक ट्रिग्नोमेट्रिक भी हमने देता है अगर ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स मिलती है तो फिर हम उसको कैसे स्वाल करते है यह कुछ्चिन और रख लेते हैं कुछ्चिन कर लेते हैं यह भी इंपॉर्टन कुछ्चिन इस टाइब का भी प पावर X, माइनस 2 तू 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 दा पावर X, माइनस 5 तू दा पावर X, प्लस 1 अपॉल, X इंटू 10X. अब इसको आप कैसे सॉल करेंगे, सुचों. क्या हम इसमें एल उस्पितल रूल का यूज करें? यह कुछ अभी जो हमने exponential के formula पढ़े, कई बार ऐसा होगा, कि एल उस्पितल रूल से question बढ़ा हो जाएगा, direct method से करेंगे तो छोटा हो जाएगा, और कई बार एल उस्पितल रूल से बहुत छोटा हो जाता है, direct method से बढ़ा हो जाएगा, तो पिर हमें question देखके, ideal लगाना प बस प्रोड़क्ट रूल लगाने से मना किया था वो भी अपॉन नहीं सुचना है कि अब डारेक्ट रूल से भी कर सकते हैं और डारेक्ट से भी कर सकते हैं कर सकते हैं और तक रूल नहीं से बनाने सांव था नहीं से अब यह कैसे हैं और डेखलें में दोनु मैंत यहां को भी मेंद्द में में आपोो बना देभ दक्क पहलेम इसको देख ते हैं कि क्या यह जीरोफॉन इसरोफॉन का वोण बन रहा है तो देखा हमने कि यहां बन रहा ही 0.0 को पौक पॉक्रować X की जगे 0 रुक होगे आप तो 1 plus 1 2 minus 2 0 और अपॉन में दो X दीखी रहा है तो 0 है तो यहां पर LH Rule अप्लाएगा रहा है, LH Rule तो A की पावर X का differentiation, A की पावर X log A 2 की पावर X log 2 5 to the power X log 5 1 का differentiation 0 divided by यहाँ पर product rule करेंगे तो 1st x into differentiation of 2nd 10x plus 10x into differentiation of 1st x का 1 पताना सभी को यह product rule differentiation of 1st into 2nd तो जिसमे कई बार यूश किया होगा 1st into differentiation of 2nd plus 2nd into differentiation of 1st अगर 2 function multiply में है तो हम इस तरीके से उनको product rule से solve करेंगे अब यहाँ पर देखेंगे कि अपान में 0 का tension है अभी की नहीं है पहले पर differentiate कर लेते हैं तो 10 to the power x log 10 2 to the power x log 2 minus 5 to the power x log 5 whole divided by x 10x का differentiation second square x plus 10x और into 1 अब यहाँ पर अपान में 0 का tension तो नहीं है क्योंकि अपान में 0 भीख नहीं रहा कि total solve करने पे 0 आ जींगे तो बस x की जगे पे 0 रख देखेंगे तो 10 की पावर 0, 1 तो log 10 minus log 2 minus log 5 यह तो हो जाएगा और साथ में क्या हो जाएगा फिर अपान में x और अच्छा x की value लेकिन अपान में 0 है ok ok तो यहाँ पर तो जेखो अभी जीरो देखी रहा है क्योंकि जब यहाँ एक्स की जएडे पे 0 रखोगे तो यहाँ 0 मिला हमको और 10 0 भी 0 मिल रहा है तो फिर यहाँ पर अभी नहीं रख सकते हैं क्योंकि अपान में अभी भी 0 रहा है एक बार और डिफ्रेंशियेट करना पूँए तो दिको कुशिन बढ़ा होने लगा क्योंकि अपान में फिर यह एक बार और करें नहीं तो हम क्या करें यहां पर दूसरे तरीके से देखते हैं, वह और ईजी होगा देखो, दो-दो के फैक्टर बना लेते हैं, और इससे एक लाइन में आंसर आएगा, इन दोनों को एक साथ कर लेते हैं, और इन दोनों को एक साथ कर लेते हैं, कॉमन ले लो जिरा, टेन की पावर x-5 to the power x plus 1 divided by x10x इसमें common लेली जरा 2 की power x को क्या बचेगा देगा 10 की power x को मिङिक सकते 2 into 5 की whole power x तो 2 की power x into में 5 की power x तो 2 की power x common ले लिया तो 5 की power x minus 1 आ गया यहाँ minus one common ले लिया तो 5 की power x minus 1 अपॉन में x 10x हो गया, limit x tending to 0, तो limit x tending to 0, 2 to the power x minus 1 मिल गया, 5 की power x minus 1 मिल गया, अपॉन में क्या आगया, x 10x आगया, अब देखो मैंने यहां पर इसको इधर क्यों लिख भी है, क्यों कि मुझे पता है, कि formula क्या है, limit x tending to 0, a की power x minus 1 upon x अगर होता है, तो log e हो जाता है, तो एकी power x minus 1 तो है, यह देखो ना, एकी power x minus 1 तो है, अपॉन में क्या नहीं है, अपॉन में x नहीं है, तो आपॉन में x नहीं है, तो आपॉन में x से multiply और x से divide कर जाता है, एकी power x minus 1 upon, यहां पर भी x से multiply और divide किया ना, तो यहां भी x और x से multiply करना परेगा तो देखो ये वाला जो पार्ट है limit x tending to 0 2 to the power x minus 1 upon x ये वाला पूरा पार्ट ये log 2 देदेगा आपार पार्ट ये पूरा का पूरा फॉर्मूला ये वाला जो फॉर्मूला है ये क्या देदेगा log 5 ये x से 1 x cut हो जाएगा और x upon 10 x ये x upon 10 x है ये क्या देदेगा ये 1 देदेगा यहां पर ये आ जाएगा इंटू में 1 तो आंसर क्या हो जाएगा log 2 इंटू log 5 ये आंसर हो जाएगा अर प्लियर हो जाएगा अगर अगर हम इस टाइब से करते हैं तो जरूरी हमारा अंसर आएगा ये जरूरी नहीं कि हम इसा हम क्यों लेकी फार्मूला एल हॉस्पिटल रूल है उसको फकर के चले ऐसा कोई जरूरी नहीं है वो हमें कुश्चन बेख के आईडिया लगाना पड़ेगा कि हमें कौन सा रूल कभ यूज करना है जिससे हमारा कैल्कुलेशन इजी होना चाहिए यह नहीं कि हम कैल्कुलेशन को बढ़ा करें और फज जाए और फिर बाद में फिर दूछरे ट्राइक पर चले इससे अच्छा हमें करते समय देख लेना है कि कि दर से हमें जाना है और कौन सा रास्ता मारे लिए सेफ है और सही आंसर आएगा उससे ठीक है बाद समीमारी चलेए कुलेशन आपको और दे जुपों यह आपका होंबाप हो जाएगा यह भी जेए के पिबिएस एर का ही कुश्चन है इसको पार्टेन कुश्चन है जरूर इसको ट्राइग करें आप नहीं आता है तो लिए टन पर जरूर कुच्छा लिमिट एन टेंडिंग तो इंफिनिटी एन की वैलू इंफिनिटी है और यहां लिखा होगा पाई और अर इक्वेल टू 3 से लेकर अंटर आर क्यूब माइनस एट अपान आर क्यूब प्लस एग इसकी वैलू बतानी है क्या होगा और पाइ का मतलब क्या है जैसे सिग्मा करते हैं तो सिग्मा का मतलब होता है समेशन यह सब हम पहले कर चुके हैं यह नई चीज नहीं हमारे लिए पाइ जो है उसका मतलब होता प्रोड़क्ट तो हमें क्या करना है आर की वैलू 3 से स्टार्ट करना है अगर मैं यह कुश्चन लिखना चाहूं तो कैसे लिखूंगा पहले आर की वैलू 3 से स्टार्ट करूंगा तो 3 क्यू माइनस 8 अपॉन 3 क्यू प्लस 8 एक बन गया फिर अब में एन की वैलू क्या है इंफिनिटी तक यानि यह स्रीज इंफिनिटी तक जा रही है इन फाइनाइट तक यह सारे नंबर का प्रोड़क्ट होगा 3 क्यू माइनस 8 अपॉन 3 क्यू प्लस 8 मैटिपलाई में 4 क्यू माइनस 8 अपॉन 4 क्यू प्लस 8 फिर मैटिपलाई में 5q-8 upon 5q plus 1, ऐसे करते-करते ये series infinity तक जा रही है, और ये सारे number का multiply जो है वो बताना है किसके एक पो लोगा, तो पाई का मतलब product हो गया, और R की value 3 से लेकर कहां तक जाना है, एन तक, लेकिन बाद में n की जगर पर क्या लिखा हुआ है, n tending to infinity, यानि n कहां तक जाएगा, infinity तक जाएगा, पहले 3 से n तक जाना है, बात में उन्होंने भूला कि n की value infinity तक लेकि जाना है, ये question में आपको नहीं बताऊंगा, इसको आपको फ़रूर दिमाग लगाना है, पहले solve करना नहीं होगा तुम्हें बताऊंगा, इस बार में चाहता हम आप जरूर ट्राई करें, इसको अच्छा कुश्चन है, कुछ से स्वाल करें, a cube minus b cube या a cube plus b cube का हो सकता है, ये formula आपको लगी या आपके लिए hint है, infinity तो इसका answer नहीं आएगे, तो क्यों option में नहीं है, आप सोचें कि इन्फाइनाइट तक माइटिक लाई हो रहा तो infinity देदो ना ना उब्स नहीं है, आप a cube minus b cube और a cube plus b cube थोड़ा आगे तक लगाएं 2-4 term में, और फिर देखेंगे आपकी कुछ ऐसा होगा कि इससे बाकी सारी चीज़े गायब हो जाएगी और answer easily आपका ये निकल लाएगी, ठीक है कि लिए आपको home worker, बाकी कुछ next step पर करते हैं, आज इतना ही देखने में करते हैं।